बस दो मिनट और। और कब ये दो मिनट दो घंटे में बदल जाते हैं हमें पता ही नहीं लगता। और नुकसान किस चीज का होता है? नुकसान होता है हमारी पढ़ाई का। और ये नुकसान हम लोग नहीं भर सकते हैं क्योंकि दिन में हमारे पास सिर्फ और सिर्फ चौबीस घंटे ही होते हैं। आज हम लोग इसी टॉपिक पे डिस्कशन लेने वाले हैं। If you get easily distracted and can't focus on studies, तो आज ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के इस सवाल को सॉल्व कर देगा। दोस्तों याद रखना, अगर आप छोटी-छोटी चीजों से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो ना, तो आप कभी भी एक बड़ा गोल अचीव नहीं कर सकते। Hey everyone, welcome to Unacademy, और मैं हूं आपका दोस्त, आपका educator Aman Sharma. I am the faculty of current affairs and science and technology on Unacademy. आज हम लोग तीन बड़े सवालों को इस टॉपिक में लेने वाले हैं। पहला सवाल यह है, what it is distracting you from? जो आप चीजें कर रहे हो वो आपको किस चीज से डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं। दूसरा, क्या आप इतने कमजोर हो कि आप इतनी इजीली डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो, तो आप क्यों हो जाते हो? एंड थर्ड, इस distraction को किल कैसे करना है और फोकस कैसे बढ़ाना। So these are the three questions जिसको हम लोग आज सॉल्व करेंगे। सॉल्यूशन देने से पहले आपको एक छोटा सा अपडेट दे देता हूं। दोस्तों, Unacademy Civil Services Championship करा रही है and this championship is one one in a lifetime opportunity. Free test series है, बिल्कुल UPSC सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के पैटर्न पे। तो आप अपने आप को कंपेयर कर सकते हो। फोकस लेकर आने का, फोकस वापस ले, लेकर आने का एक बहुत बढ़िया तरीका है। तो thirteen of June ten A M to twelve P M test होने वाला है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है। इसके साथ साथ कुछ नए बैचेस भी आ रहे हैं, तो अगर आपको अपनी प्रिपरेशन करनी हो, रिवीजन करनी हो, तो twenty one, twenty two, twenty three के हमारे बैचेस आ रहे हैं। वन ईयर बैच है, टू ईयर बैच है, तो आप इन बैचेस में भी एनरोल कर सकते हो। जब आप लोग Subscription ले रहे होगे, do not forget to use this code. अगर आप इस कोड का इस्तेमाल करोगे तो आपको मिलेगा टेन परसेंट का ऑफ, और अभी Subscription लेने पर दो तीन महीने का एक्स्ट्रा Subscription मिल रहा है, मतलब थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक आप लोगों को Subscription मिल रहा है। ओके, scholarship test भी होती है हमारी, जो कि होती है Unacademy की Combat. चलो पहले सवाल पे आ जाते हैं। What it is distracting you from? किस चीज से आप लोगों को ये डिस्ट्रैक्ट कर रहा है? आपको खुद इसका जवाब पता है। क्या है आपके सपने, आपके ड्रीम्स क्या हैं, आपके गोल्स क्या हैं? आप खुद से उन ड्रीम्स को, उन गोल्स को अपने से दूर कर रहे हो।
नोइंगली और अननोइंगली आप कर तो रहे हो, तो ये आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहा है आपके खुद के गोल से। तो लाइफ से कभी-कभार कुछ चीजों को ऐसे डिलीट करना इंपॉर्टेंट होता है। जब आप डिलीट कर देते हो तो आपके पास कोई चांस ही नहीं बचता कि आप डिस्ट्रैक्ट हो। यहां पर एक छोटी सी चीज याद रखना, either you plan your day और someone other will plan your day. या तो आप अपना दिन प्लान करो, नहीं तो कोई और आपके लिए आपका दिन प्लान करेगा। जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब में आप जो पढ़ाई को छोड़कर जो बाकी सारा स्टफ सर्फ करते हो वो आपका दिन प्लान करता है कि आप पूरा दिन कैसे चलाओगे। आप खुद अपना दिन प्लान नहीं कर रहे हो, क्योंकि अगर आप खुद अपना दिन प्लान कर रहे होते हो तो आप कभी भी वो कीमती समय जाया नहीं करते। या मान लो कि आप अपने दोस्तों को एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट से ज्यादा उनको एक तरी एक पावर दे रहे हो कि वो आपका दिन खर्च कर सकते हैं या आपका टाइम खर्च कर सकते हैं, तो भी वो आपका टाइम टेबल डिसाइड कर रहे हैं, आप अपना टाइम टेबल खुद नहीं डिसाइड कर रहे। याद रखना, डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो आप, दूर जा रहा है आपका गोल और आपका खुद के ऊपर भी कंट्रोल नहीं है। इस चीज को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ये रियलिटी है अगर आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो तो। Next question, why you get distracted? क्यों हो जाते हो, है ना? Why you get distracted? To escape discomfort. सबको सोना पसंद है, आराम करना पसंद है, क्यों? कंफर्ट है ना। पर जैसे ही काम करने के लिए बाहर निकलना पड़ता है तो बहुत सारे लोग आलस में आ जाते हैं। क्यों? भाई कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ता है, डिस्कंफर्ट नहीं पसंद है। जो चीजें आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं उसमें कंफर्ट है, डिस्कंफर्ट थोड़ी ना है। किताबें उठाने में, पढ़ाई करने में, फोकस बनाने में डिस्कंफर्ट है और आप डिस्कंफर्ट लेने के लिए तैयार नहीं हो। तो इतना बड़ा गोल आपने चुना ही क्यों था? सोच के देखो, जब आप डिस्कंफर्ट ले ही नहीं पा रहे हो तो इतना बड़ा गोल चुना ही क्यों? तभी तो मोबाइल फोन के अंदर इतनी सारी एप्लीकेशन होती हैं जो चाहे आपकी आईज को डिस्कंफर्ट दें पर आपके मन को और ब्रेन को बहुत ज्यादा कंफर्ट देती हैं, आपको उसमें मजा आता है। इसीलिए यू गेट इजीली डिस्ट्रैक्टेड, बहुत आसानी से आप लोग डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो। अब देखो, अब आपको इस बच्चे की तरह देखो कितना डेडिकेटेड है बेचारा। क्यों है ये इतना डेडिकेटेड? क्योंकि इसने distraction को किल करना सीख लिया है।
और ये वापस से अपने फोकस को बनाने में कामयाब रहा। अब भाई distraction को किल कैसे करें, मारे कैसे? देखो एकदम से तो कोई भी चीज ट्रांसफॉर्म नहीं होती है, इट टेक्स टाइम। अब आपका मोबाइल फोन है, मोबाइल फोन में distraction की भी चीजें हैं, तो आप उस पर कुछ टाइम लिमिट लगा सकते हो, है ना। एंटी distraction ऐप्स आती हैं, उनको यूज कर सकते हो। नहीं तो आपको सबसे पहले रियलाइजेशन होना चाहिए कि आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो तो क्यों हो रहे हो और इससे अपने आप को रोकना कैसे है। अब फोकस आ जाएगा तो distraction ऑटोमेटिकली चला जाएगा। अब ये कैसे आएगा, देखो ये दो टाइप का होता है, एक इंट्रिक्स, एक होता है इंट्रिंसिक, अंदर से फोकस जनरेट होना, और दूसरा होता है एक्सट्रिंसिक, मतलब बाहर से there is some outer force जो आपको फोकस करने पे मजबूर करे। इंटरनल फोर्स कैसे? देखो अंदर जब किसी चीज की कमी आ जाए ना, मतलब आपको पता है कि अगर मैंने ये अचीव नहीं किया तो जीने मरने का सवाल आ जाएगा, मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप डेफिनेटली उस चीज की तरफ आगे बढ़ोगे। फोकस आपको बनाना ही पड़ेगा, आपको उस सिचुएशन को मैनेज करना ही पड़ेगा। तो योर मैनेजमेंट स्किल्स, आपकी मैनेजमेंट स्किल्स आपको मदद करेंगी। Ask yourself what are your priorities. External forces क्या होते हैं? एक्सटर्नल फोर्सेस होता है आपका पीयर ग्रुप। आपका पीयर ग्रुप अगर कॉम्पिटिटिव नहीं है, अगर आपका पीयर ग्रुप आपको, आपको एक अंदर कंपटीशन डेवलप नहीं कर रहा है कि मुझे और पढ़ना है और आगे निकलना है, तो that is not working well. आपको वहां से एक एक्सटर्नल पुश मिलता है, एक एक्सटर्नल फोर्स मिलता है। एक्सटर्नल motivation के लिए आप बहुत सारी वीडियोस देखते हो, है ना। जब आप लोग मान लो किसी गवर्नमेंट exam की तैयारी करते हो तो आप लोग टॉपर वीडियोस देखते हो। क्यों? आपको एक एक्सटर्नल पुश देने के लिए, और वही एक्सटर्नल पुश आप लोगों को एक्सटर्नली मोटिवेट करेगा। तो इंटरनल motivation खुद को एनालाइज करके आएगा और एक्सटर्नल motivation या तो आप लोगे, नहीं तो आपको वो एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा। क्योंकि distraction आपको कहीं नहीं लेकर जाएगा, पर आपको अपने ही गोल से दूर कर देगा। तो बिल्कुल इस छोटे से बच्चे की तरह आप लोगों को बिल्कुल अपना फोकस रखना है, अपना फोकस नहीं ब्रेक करना है, ये चीज याद रखना। गाइस एक चीज याद रखो, व्हाट यू आर फीडिंग, आप जो चीज फीड करते हो बॉडी में वो आपके फिजिकल बॉडी का रिजल्ट होता है। सिमिलरली जो चीजें आप मेंटली फीड करते हो वो आपके ब्रेन की मेंटल एबिलिटी, आपके आईक्यू में रिजल्ट में तब्दील होता है। तो आपकी लाइफ आपके हाथ है और आपको उसको खुद ही डिजाइन करना है। Don't let any of the application design your life. ठीक है, तो लग जाओ, distraction भी आपके हाथ में है और फोकस भी आपके हाथ में है। Now you have choice, choice is yours, choose it very wisely. Thank you.